हमारे गांव में कहावत है कि जब लइका के बियाह हो जाला तो लइका बदल जाला। बियाह होते लइका के चाल ढाल, लइका के बोल चाल और लड़का के रहन सहन बिल्कुल बदले लगेला। हमेशा उ ए तरीके के बात करेला, अपना घर परिवार, अपना बीवी के चर्चा करेला और बियाह होते उ दोस्त यारन से मिलल बंद कर देवेला, आइल गइल बंद कर देवेला। इस कहावत से हम इसलिए चर्चा कर रहे हैं कि Bihar की स्थिति फिलहाल वैसी ही हो गई है जैसे लड़के की शादी होती लड़का बदल जाता है। गांव में ऐसी कहावत होती है, गांव के लोग अक्सर इस बात की चर्चा करते हैं कि जब लड़का के नया नया बियाह होखेला तो लड़का बदलल बदलल नजर आवेला। लड़का के चाल ढाल, यानी कि लड़के का चाल ढाल से लेकर के बोल चाल से लेकर के हर चीज़ बदल जाता है जो उसके शादी से पहले हुआ रहता है। दोस्तों से मिलना जुलना उसका कम हो जाता है, दोस्तों के बीच रहना उसका कम हो जाता है। Bihar की स्थिति वर्तमान के समय में कुछ ऐसी ही हो गई है, इसलिए हम इसकी चर्चा कर रहे हैं क्योंकि Bihar में जो नई सरकार बनी है, कभी पहले Bihar के जब सरकार हुआ करती थी, कभी वो विपक्ष में रहते थे तो उन्होंने Bihar के वर्तमान सरकार पर हमले बोले थे। चर्चा करते हैं Bihar में जिस तरीके से जहरीली शराब कांड का तांडव मचा हुआ है। Chhapra की बातचीत करते हैं। Chhapra में अब तक 38 लोगों ने जहरीली शराब से जान गंवा दी है। 24 घंटे हो चुके हैं लेकिन इस पर कोई भी कार्रवाई नहीं की जा रही है। 24 घंटे में 38 लोगों की जान चली गई, कई की आंखों की रोशनी चली गई। सदन में जब nitish kumar से, अभी Bihar विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और सदन में जब nitish kumar से लगातार प्रश्न किया जा रहा है, विपक्ष यानी कि वर्तमान में अभी बीजेपी विपक्ष में है, और जब बीजेपी लगातार प्रश्न खड़े कर रही है nitish kumar से कि Chhapra में जहरीली शराब कांड से तांडव मचा हुआ है, nitish kumar की सरकार बिल्कुल कुछ नहीं कर रही है, इस पर nitish kumar झल्ला जाते हैं, चिल्लाने लगते हैं, तुम तड़ाक पे उतर जाते हैं और अमर्यादित भाषाओं का प्रयोग करने लगते हैं, जिसके बाद बीजेपी नाराज़ होती है और नाराज़गी Bihar विधानसभा के अध्यक्ष से भी कहती है। बावजूद इसके जब tejashwi yadav से सवाल किया जाता है कि Bihar में जहरीली शराब से तांडव मचा हुआ है, Chhapra में जब tejashwi yadav से सवाल किया गया उस वक्त 20 लोगों की मौत हुई थी, तब उन्होंने कहा कि Bihar में जब शराबबंदी नहीं थी तब भी तो जहरीली शराब कांड से मौत हो रही थी। यानी कि वो tejashwi yadav जो पहले कभी विपक्ष में हुआ करते थे, nitish kumar पर जमकर हमला बोला करते थे, आज वही tejashwi yadav Bihar के शराब कांड के बाद nitish kumar के बयानों में सुर से सुर मिलाते हुए नजर आ रहे हैं। इसलिए हमने कहा कि जब लइकन के बियाह हो जाला गांव में तब लइका बदल जाले सन। वैसे ही स्थिति कुछ अभी Bihar में चल रही है। tejashwi yadav के उन बयानों का हम फ्लैशबैक आपको बताएंगे जब वो विपक्ष में थे और nitish kumar पर जमकर निशाना साधा था। आपको याद होगा कि उस वक्त बिहार विधानसभा का सत्र चल रहा था और उसी सत्र में बिहार के विधानसभा के अंदर शराब की खाली बोतलें मिली थी। सोचिए, इतना बड़ा सदन है, इतनी बड़ी जगह है और उस जगह पर कानून की कहीं ना कहीं पालन बहुत अच्छे तरीके से होता है और उस जगह पर शराब की खाली बोतलें मिली थी और खुद डीजीपी शराब की खाली बोतलें ढूंढते थे और तब tejashwi yadav ने ज़बरदस्त तरीके से हमला बोला था और यहाँ तक कि उन्होंने nitish kumar से इस्तीफा भी मांग लिया था। काफ़ी गर्म हुए थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करके tejashwi yadav nitish kumar पर हमले बोल रहे थे, शराबबंदी पर लगातार तंज कस रहे थे। उन्होंने कहा कि सरकार में बैठे लोग ही बिहार में शराब की सप्लाई कराते हैं, शराब के सिंडिकेट का अगर कोई बहुत बड़ा मालिक है तो nitish kumar है। ऐसे बयान उन्होंने दिए थे जब विपक्ष में थे, लेकिन जैसे ही वो सत्ता में आए ना तो शराबबंदी पर कोई सवाल करते हैं और ना ही nitish kumar के किसी चीज़ों पर लेकर के वो निशाना साधते हैं, क्योंकि बिहार में अब उनकी सरकार बन गई है, nitish kumar के साथ सांठगांठ चल रहा है, Chhapra में लोगों की जानें जा रही हैं, tejashwi yadav बिल्कुल मौन है। अगर इस जगह पे वो कहते कि हाँ हम इसके लिए ठोस कानून लाने की बेहद ज़रूरत है, क्योंकि बिहार में शराबबंदी एक ऐसी योजना है जो बिल्कुल विफल है। आप सभी को पता है, बिहार में पटना में घूमिएगा आपको तो हर जगह पे कहीं ना कहीं शराब के वो रैपर्स मिल जाएंगे, बोतल मिल जाएंगे। कई मोहल्ले में कचरा में अगर आप जाइए, कचरा फेंकने जाते हैं कहीं पे भी, वहाँ पे भी बोतलें उठाई जाती हैं, स्पष्ट रूप से दिखता है। बावजूद इसके nitish kumar कहते हैं कि शराबबंदी है। सदन में जब बीजेपी सवाल खड़ी करती है तो झल्ला जाते हैं, कहते हैं कि तुम्हें लोगों ने गड़बड़ किया है, तुम ही लोग हो सकता है शराब को लेकर के जो चीज़ें गड़बड़ हो रही हैं बिहार में तुम ही लोगों को है। यहाँ तक कि बीजेपी के एक विधायक को उन्होंने शराबी भी कह दिया था। तो इस तरीके से बयानबाजियाँ फिलहाल चल रही हैं। tejashwi yadav बिल्कुल मौन है। वो tejashwi yadav जो शराबबंदी पर कभी nitish kumar से इस्तीफा तक मान चुके थे और उन्होंने इस्तीफा के साथ साथ ये भी कह दिया था, बड़ा आरोप लगाया था कि nitish kumar ही इस सिंडिकेट के मुखिया है, यानी बिहार में जो शराबबंदी शराब जो सप्लाई हो रहा है उसके बहुत बड़े कहीं ना कहीं उन्होंने निशाना साधते हुए कहा कि बहुत बड़े मालिक हैं शराब जिस तरीके से बिहार में चल रहा है। तो आखिरकार इन जान गंवाने वाले लोगों के परिवार वालों का कहीं ना कहीं जिस तरीके से बिहार में शराबबंदी से, जहरीली शराब कांड से मौतों का आंकड़ा बढ़ रहा है। उस समय जब tejashwi yadav विपक्ष में थे तो मुजफ्फरपुर में हुआ, नालंदा में हुआ, चंपारण में हुआ, गोपालगंज में हुआ था। पिछले साल की हम चर्चा कर लेते, दीपावली के अगले दिन ही ये घटना हम सबको सुनने के मिली थी। उस समय विपक्ष में tejashwi yadav थे और ताबड़तोड़ प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, लेकिन अब सुर में सुर मिला रहे हैं। आखिरकार क्या चाहते हैं tejashwi yadav, आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।